नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and vlogs में स्वागत करती हूँ। तो आज है शनिवार, तो शनिवार के दिन क्या हम व्रत में नमक खा सकते हैं या फिर नहीं खा सकते हैं, इस वीडियो में आपको दी जाएगी पूरी जानकारी। तो शनिवार का व्रत शनिवार के दिन सूर्य भगवान के पुत्र शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए रखा जाता है और शनिदेव न्याय के देवता हैं। इस कारण से उन्हें प्रसन्न करने के लिए शनिवार का व्रत और कुछ खाने के पीने की सावधानियों में ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, क्यों क्योंकि जो शनिदेव है वो जल्दी से क्रोधित हो जाते हैं। शनिवार के व्रत में हमें नमक खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार काली उड़द वाली खिचड़ी, उड़द राजमा, काले तिलों से बने व्यंजन को शनिवार के व्रत में खाया जाता है और इसी के साथ गुलाब जामुन खाने से भी शनिदेव शांत होते हैं। श्रद्धापूर्वक भोग लगाकर आप इन्हीं चीज़ों को प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सकते हैं और सफ़ेद रंग की कोई भी खाने की सामग्री है वो शनिवार के व्रत में नहीं खाई जाती है। अगर आप शनिवार व्रत के दिन किस आपकी दूध, दही, छाछ से की सेवन की इच्छा है तो उसमें आप केसर मिला सकते हैं, हल्दी मिला सकते हैं या फिर गुड़ मिला सकते हैं। आप अपने स्वादानुसार बनाना शेक, मैंगो शेक, केसर की लस्सी, उड़द दाल के दही के भल्ले खा सकते हैं। शनिवार का व्रत सूर्य उदय के समय पीपल की जड़ में दीपक जलाकर शनिदेव को सरसों का तेल अर्पित कर आरंभ किया जाता है। इसीलिए आप सरसों के तेल से बना कोई भी खाद्य पदार्थ, तीखा, चटपटा, स्वाद वाला भोजन ना करें। महिलाएं हों या पुरुष, जो लोग शनि के साढ़े साती से परेशान हैं उनकी परेशानियां कम करने के लिए शनिवार का व्रत रखा जाता है। अगर आप ये व्रत रखना चाहते हैं तो शुक्ल पक्ष के पहले शनिवार से व्रत आरंभ कर सकते हैं, यानी कि आज के दिन से। तो आज के दिन से, क्योंकि शुक्ल पक्ष लग चुका है और शुक्ल पक्ष में आज जो पहला शनिवार पड़ा है वो आज पड़ा है 20 नवंबर की तारीख को। तो शनिवार के व्रत में कुछ ऐसे व्यंजन हैं जिनको आप बनाकर खा सकते हैं, जैसे कुट्टू के आटे, गुलाब जामुन, बनाना शेक, दही भल्ले और इन सब काफ़ी व्यंजन हैं जिनको आप बनाकर खा सकते हैं। लेकिन ख़ास बात जो इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि शनिवार के व्रत में नमक नहीं खाया जाता है, नहीं इस दिन नमक को घर में लाया जाता है। और यहाँ तक कि घर में एक और चीज़ है जो शनिवार के दिन, अब शनिवार के व्रत में नमक नहीं खाया जाता और नमक की जगह आप सेंधा नमक का प्रयोग कर बनाएं नमकीन व्यंजन, व्रत के बनाए वाले व्यंजन। तो इस तरह से ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी ही जानकारी के लिए मेरे साथ बने रहिए Reena kitchen recipe and vlogs में। हरे कृष्णा। कर लो तुम्हारा काम है।